हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आई। क्वेश्चन क्या बोला है, if alpha and beta are the roots of the equation x square plus two root two x minus one equal to zero, find the quadratic equation whose roots are alpha power four plus b power four and one upon ten whole bracket alpha power six plus b power b power six. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक इक्वेशन है, इक्वेशन आप देखिए मैं बता दूं, ये हमारा इक्वेशन है, ये देखिए क्या है, ये हमारा इक्वेशन है। आप यहाँ देख सकते हैं इस इक्वेशन में x की हाईएस्ट पावर टू है। ठीक है, तो ये quadratic equation है। ठीक है, ये ऑलरेडी आपको पता है कि ये quadratic equation है। तो quadratic equation है, इसके दो रूट्स दिए हुए हैं, अल्फा और बीटा रूट्स दिए हुए हैं। अच्छा, रूट्स किसे कहते हैं? जैसे आपने कई quadratic equation सॉल्व किए होंगे और उसमें आपको x की, क्योंकि यहाँ पर quadratic equation में x की हाईएस्ट पावर क्या होती है, टू होती है, तो quadratic equation जब भी आप सॉल्व करते होंगे तो उसमें आपको x की दो वैल्यूज मिलती होंगी, दो वैल्यूज मिलती है ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक ऐसे ही एग्जांपल बताती हूँ, x square minus three x plus two equal to zero. मान लीजिए कि एक quadratic equation है और इसमें कहा जा रहा है कि आप x की वैल्यूज फाइंड कीजिए, तो आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर x की कितनी वैल्यूज आएंगी? तो आपको कैसे प-, आपको पता चलेगा कि यहाँ पर जो x की जो पावर है ना टू, ये हाईएस्ट पावर टू है ना, तो यहाँ पर जो भी x की वैल्यूज आएगी दो वैल्यूज आएंगी। अगर यहाँ पर हाईएस्ट पावर थ्री है तो वो क्यूबिक इक्वेशन होगा, वहां पर x की तीन वैल्यूज आएंगी। तो फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि ये यहाँ पर पावर टू है, तो ये quadratic equation यहाँ पर x की मान लीजिए दो वैल्यू जाती है। फॉर एग्जांपल मैं बता देती हूँ, मान लीजिए वन आ रही है और दूसरी क्या आ रही है, टू आ रही है। ठीक है ना, एग्जांपल के तौर पे बता रही हूँ कि ये quadratic equation है, इसको हमने सॉल्व किया तो हमें दो वैल्यूज मिली, वन और टू। तो ये जो वन और टू जो है ना, इसी को अल्फा नाम देते हैं और इसी को बीटा नाम देते हैं। यही अल्फा बीटा, इन्हीं को रूट्स कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है, इन्हीं एक्स की जो दो वैल्यूज है इनको रूट्स कहा जाता है। इनको एक स्पेशल नाम दिया गया है, अल्फा और बीटा। ठीक है ना, तो वो यह वही चीज यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो आपका x square plus two root two x minus one जो है इक्वल टू जीरो, ये quadratic equation, इसके दो रूट्स दिए हुए हैं, अल्फा और बीटा दिए हुए, ठीक है, अब हमें यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो पार्ट है, समझिएगा ध्यान से कि एक quadratic equation हमारा ये दिया है, उसका रूट अल्फा और बीटा दिया हुआ है। ठीक है, अब हमें एक quadratic equation बनाना है, फाइंड द quadratic equation, वो उसका रूट्स ये दिया हुआ है, alpha power four plus b power four and one upon ten alpha power six plus beta power six. ठीक है, अब देखिए फर्स्ट पार्ट में क्या है कि एक quadratic equation दिया हुआ है और उसका रूट अल्फा बीटा है। अब सेकंड पार्ट में रूट्स तो दिया हुआ, रूट्स क्या है हमारा यहाँ पर, रूट्स हमारा ये है alpha power four plus beta power four और one upon ten alpha power six plus beta power six, ये रूट्स दिए हुए हैं। अब हमें इसका इक्वेशन बनाना है, हमें इसका इक्वेशन बनाना है। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन को मैं आगे बढ़ाती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हमारा गिवन quadratic equation दिया हुआ है। ठीक है, ये quadratic equation दिया और इसके रूट्स क्या है, alpha beta, alpha and beta are the roots of this equation. ठीक है, this equation मतलब ये वाला इक्वेशन। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपने क्लास टेन में पढ़ा होगा कि अगर कोई quadratic equation दिया है उसका रूट अल्फा बीटा है, तो वहां पर दो चीजें आपको निकाल लेनी है बस। क्या निकालना, पहला निकालना है sum of the roots, और दूसरा होता है आपका प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। ये दो चीजें तो आपको आंख बंद करके निकालने लिए, ठीक है। तो सम ऑफ द रूट्स होता है माइनस बी अपॉन ए और प्रोडक्ट ऑफ द रूट होता है सी अपॉन ए। अब यहाँ पर ये बी, ए और सी इसकी वैल्यू कैसे मिलेगी, उसकी वैल्यू हमें इस इक्वेशन से मिलेगी। तो कैसे पता चलेगी हमें, तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ वन तो हमेशा इंटू रहेगा, वन तो सभी साथ इंटू रहता है। तो यहाँ पर देखिए ये जो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट यानी कि जो नंबर है इसको ए बोलते हैं, ठीक है। अच्छा यहाँ पर ये एक्स है, इसका कोफिशिएंट क्या है, टू रूट टू, तो ये टू रूट टू है ना, तो यहाँ पे ये टू रूट टू बी की वैल्यू है, ठीक है। तो साइन के साथ लेना, तो इसका साइन तो प्लस है तो प्लस लगाने की जरूरत नहीं है। अच्छा अब ये क्या आ रहा है, वन, ये कांस्टेंट नंबर है, साइन के साथ लेना है, ठीक है। तो ये सी की वैल्यू होती है, तो ए की वैल्यू क्या आई वन, बी की वैल्यू आई टू रूट टू और सी की वैल्यू आई माइनस वन, ठीक है। तो अब सम ऑफ द रूट्स क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, तो देखिए माइनस ऑलरेडी इसमें लगा हुआ है तो लगाइए, फिर बी की वैल्यू क्या है टू रूट टू, तो टू रूट टू लिखिए अपॉन ए की वैल्यू कितनी है वन, तो यहाँ वन लिखिए, तो ये क्या आ जाएगा माइनस टू रूट टू, ठीक है। ये क्या है आपका सी अपॉन ए, तो सी क्या है माइनस वन और ए क्या है हमारा वन है, ठीक है। तो ये कितना हो गया माइनस वन। तो आप देख सकते हैं सम ऑफ द रूट्स ये आया और प्रोडक्ट ऑफ द रूट ये आया, ठीक है। तो सम ऑफ द रूट को कैसे डिनोट करते हैं, इसका रूट क्या क्या है, अल्फा और बीटा, ये दो रूट तो ऑलरेडी बता दिया है। तो सम ऑफ द रूट्स का मतलब क्या होता है, सम ऑफ द रूट्स यानी कि रूट का सम, तो ये दोनों का सम कर दीजिए, तो ये हो गया alpha plus beta. Product of the roots का मतलब क्या है, रूट्स का प्रोडक्ट, यानी कि प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मतलब हो गया अल्फा इंटू बीटा। तो हम ये कह सकते हैं कि सम ऑफ द रूट्स को अगर हम लिखना चाहें बिना सेंटेंस के तो इसको लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा, इसको कहते हैं सम ऑफ द रूट्स। तो ये कितना आया माइनस टू रूट टू, ये देखिए लिखा है ना। सेकेंड हमें क्या निकाला, हमने क्या निकाला प्रोडक्ट ऑफ द रूट, तो प्रोडक्ट किसे कहते हैं, दोनों रूट्स का इंटू, तो ये हो गया अल्फा इंटू बीटा, ये कितना आया आपका माइनस वन। तो ये दो चीजें आप इसको संभाल के रखिए, इसका यूज है। अब कहाँ यूज है मैं आपको बताऊंगी। तो हमें देखिए क्वेश्चन में फाइंड क्या करना है, देखिए हमें जो क्वेश्चन में फाइंड करना है, हमें एक quadratic equation बनाना है। फाइंड, देखिए ये दिखा दूं मैं आपको, फाइंड द, ये देखिए find the quadratic equation whose roots, उसका रूट्स ऑलरेडी ये दिया हुआ है। फाइंड द, हमें quadratic equation बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए quadratic equation बनाने का भी एक फॉर्मूला आपको बताया गया होगा क्लास टेन में। जैसे ये एक quadratic equation बना है ना, वैसे ही हमें एक quadratic equation चाहिए। तो quadratic equation बनाने का तरीका जो होता है वो मैं आपको बता दूं, ये जो मैं लिख देती हूँ यहाँ नीचे, जो, जो इसका फॉर्मूला है क्या है, quadratic equation बनाने का जो तरीका है जनरल, वो है x square minus alpha plus beta. अब यहाँ पे देखिए मैं अल्फा डैश और बीटा डैश लिख रही हूँ, x plus alpha dash beta dash equal to zero. तो ये है quadratic equation, यही हमें बनाना है। तो ये बनेगा कैसे, जब हमको यहाँ पर ये, ये alpha dash plus beta dash की वैल्यू मिलेगी और अल्फा डैश और बीटा डैश की वैल्यू मिलेगी, तब हम यहाँ पर रखेंगे। यहाँ पर हमें देखिए यहाँ पर इसकी वैल्यू चाहिए, alpha dash plus beta dash की वैल्यू चाहिए और अल्फा डैश और बीटा डैश की वैल्यू चाहिए। अब मैंने यहाँ अल्फा डैश बीटा डैश क्यों लिखा है, क्योंकि क्वेश्चन में ऑलरेडी दो रूट बता दिया, अल्फा और बीटा।
तो यहाँ पे मैं अल्फा बीटा नहीं लिखूंगी, इससे थोड़ा अलग हटके लिखूंगी ना, क्योंकि हमारा जो quadratic equation वो अलग है और अल्फा बीटा, अल्फा बीटा जिसका रूट बता रहा है उसका quadratic equation x square minus two root two x, sorry plus है, minus one equal to zero, ये है। हर quadratic equation का जो रूट्स होता है अलग अलग होता है ना, तो इस quadratic equation का रूट अल्फा बीटा बता दिया है, तो हमको जो अब quadratic equation बनाना है तो उसका रूट्स तो अलग होगा ना। हर quadratic equation आपने सॉल्व किया सबका रूट्स अलग अलग आता है ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये alpha dash beta dash alpha dash beta dash ये हमने रखा है, ठीक है। तो अब मैं इसको ऐसे लिखूंगी, इफ यहाँ पे ये यहाँ पर क्या है आपका, इसको मैं हटा दूं, ये क्या है यहाँ पर, ये जो है alpha dash and beta dash are the roots of quadratic equation, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे बता दिया है कि ये जो है अल्फा डैश और बीटा डैश किसका है, रूट इसका है, इस क्वाड्रेटिक, यही हमें quadratic equation हमें ये बनाना है। तो अब हमको ये पता करना है, क्या क्या पता करना है, alpha dash plus beta dash और अल्फा डैश और बीटा डैश, इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो इसकी वैल्यू हमें कैसे पता चलेगी, देखिए इसका रूट्स क्या दिया हुआ है, इसका रूट्स है अल्फा डैश और बीटा डैश, और क्वेश्चन में रूट्स देखिए क्या दिया हुआ है, जो quadratic equation बनाना उसका रूट है alpha power four plus beta power four और दूसरा क्या दिया one upon ten alpha power six plus beta power six, यही दिया है, ये रूट दिया है ना, मैं पेज नीचे कर, कर यहाँ देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए ये जो रूट्स दिया है ना, ये alpha power four plus beta power four और वन अपॉन टेन करके ये, ये दोनों क्या है, जो quadratic equation बनाना ना उसी का रूट है, उसी का रूट है। यहाँ पर इस quadratic equation का रूट क्या दिया हुआ था, अल्फा और बीटा, और यहाँ पर जो रूट्स दे रहा है alpha power four plus beta power four और one upon ten alpha power six plus beta power six. तो यहाँ पर ये जो alpha power four plus beta power four है ना, यही अल्फा डैश है, ठीक है, ये अल्फा, ये पावर फोर दिया हुआ है, और ये जो है ना आपका ये बीटा डैश है, क्या है one upon ten alpha power six plus beta power six. तो यही अल्फा डैश बीटा डैश इसको मैंने माना, यही रूट्स हैं, इसको मैंने अल्फा डैश मान लिया, इसको मैंने बीटा डैश मान लिया, ठीक है। ये आपको अब समझ में आया, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, पेज थोड़ा ऊपर करते हैं। हमारा यहाँ पे जो quadratic equation बनाना है उसका रूट्स क्या है, यहाँ पे अल्फा डैश हमारा क्या है, यहाँ पर alpha power four plus beta power four, और बीटा डैश क्या है हमारा one upon ten alpha power six plus beta power six, यही है, ठीक है। तो हमको क्या क्या फाइंड करना है, यहाँ पर हमें फाइंड करना है alpha dash plus beta dash और अल्फा डैश और बीटा डैश। और देखिए हमने जो निकाला अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा, इसका यूज है, इसका यूज देखिए कहाँ है, यहाँ पर क्या वैल्यू आया है उसको लिख लीजिए। यहाँ पर क्या आया है, यहाँ पर माइनस टू रूट, देखिए आया है ना ये वाला, ये यहाँ पे क्या आया माइनस टू रूट टू, ठीक है। और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या आई है यहाँ पर माइनस वन आई है, पेज ऊपर करो माइनस वन, तो इसका यूज है, ये देखिए ये आपका बीटा लिखा हुआ है, इसको मैं मिटा के अच्छा सा लिख दूँ थोड़ा सा। यस, ये रहा। क्वेश्चन बहुत लेंदी मैंने समझाया, लेकिन अगर आप समझ जाएंगे ना, बस फॉर्मूला लगाना है, बहुत इजी वे में सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए पहले ये अल्फा डैश, अल्फा डैश क्या है, alpha power four plus beta power four. तो इसको पहले सॉल्व करते हैं। देखिए इसको सॉल्व करने के इसका जो फॉर्मूला है ना, मैं आपको बताता हूँ, इसका फॉर्मूला बनेगा alpha square plus beta square, ठीक है, और यहाँ पे whole square minus two alpha square, ये देखिए अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर, ये अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, ये फॉर्मूला है। जैसे मैं अगर आपको यहाँ पर अल्फा बीटा की जगह ए का पावर फोर प्लस बी का पावर फोर लिखूँ तो इसका जो फॉर्मूला बनता है ना, वो मैं यहाँ बता दूँ, A square plus B square का whole square minus two A square B square, ये आपस में बराबर है। इसको आप यहाँ पर ओपन कर लेंगे ना इसको यहाँ पर, तो आपका यही चीज़ आएगा, ठीक है। तो ये बना। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर हमें देखिए ये चीज़ समझना है कि अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, इसका आपको ऐसा फॉर्मूला बनाना है ना जिसमें केवल आपका दो ही टर्म आए, एक अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा है, क्योंकि इसी की तो दो वैल्यूज दी हुई है ना। तो अभी भी देखिए यहाँ पर ये जो है अल्फा, यहाँ पर क्या अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर है, लेकिन हमारे पास तो वैल्यू जो दिया है अल्फा प्लस बीटा का दिया है ना। तो अब हम इसको यहाँ पर alpha square plus beta square को ना इसको हम चेंज करेंगे। तो देखिए केवल इसका फॉर्मूला मैं बता रही हूँ, इसका ये जो अंदर दिया हुआ ना इसकी, इसकी बात हो रही है, इसका फॉर्मूला देखिए ये बनेगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, ठीक है। अच्छा अब इस पर पावर टू लगा है ना, तो यहाँ पर ये ब्रैकेट लगाइए और पावर टू लगाइए, ठीक है। और ये क्या माइनस, अच्छा यहाँ पे देखिए इस पर भी स्क्वायर है, इस पर भी स्क्वायर है, अल्फा बीटा दोनों पर, तो ये पहले टू लिख दीजिए। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अल्फा बीटा एक साथ लिख के होल ब्रैकेट लगा के स्क्वायर लगा सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर alpha dash equal to alpha का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, इसका फॉर्मूला देखिए ये आया यहाँ पर, ये आ रहा है, ये पूरा। इसके फॉर्मूले में आप देख सकते हैं आपको दो ही चीज दिख रहा है, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा, ये दो ही, यही दो ही चीज तो दिख रहा है ना, अल्फा प्लस बीटा अल्फा बीटा। अब हम यहाँ पर रख सकते हैं ना वैल्यू, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला कैसे बनाया है ये आपको देखिए मैं बता ही देती हूँ, चलिए मैं एक्सप्लेन करके बता देती हूँ कैसे आया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो वेरिएबल है अल्फा बीटा है ना, मैं आपको ए और बी के वेरिएबल में बता रही हूँ। मान लीजिए कि हमें ए का पावर फोर और बी का पावर फोर का फॉर्मूला बनाना है, ठीक है। देखिए कैसे बनाएंगे, यहाँ पर देखिए इस ए पावर जो फोर है इसको हम तोड़ के इस तरीके से ले सकते हैं, प्लस ये जो बी का पावर फोर इसको तोड़ के B square whole bracket square ले सकते हैं, क्योंकि पावर एंड एक्सपोनेंट में ये दोनों पावर इंटू हो जाएगा तो इसी के बराबर आ जाएगा, तो ये सेम है। अच्छा अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो अंदर वाला ए स्क्वायर है और ये बी स्क्वायर है ना, इसको लेट हम मान लेते हैं ए और कैपिटल बी को हम मान लेते हैं बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस और ये क्या हो जाएगा बी स्क्वायर, ठीक है, हमने ये मान लिया। अच्छा अब यहाँ पे देखिए हम एक फॉर्मूला बनाते हैं, क्योंकि देखिए हमने फॉर्मूला पढ़ा है ए प्लस बी का whole square x plus Y का होल स्क्वायर, तो वेरिएबल तो कुछ भी हो सकता है। तो हम यहाँ पर कैपिटल ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसका अगर फॉर्मूला बनाना चाहे तो सिंपल वही चीज है, A square plus two A B plus B square.
बस यहाँ पर वेरिएबल हमारा क्या है, कैपिटल में है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फॉर्मूला तो वही लगेगा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना कि ये जो ए स्क्वायर है और ये प्लस बी स्क्वायर, इसको यहीं पे रहने देंगे, प्लस टू ए बी को इधर शिफ्ट कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, कैपिटल ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये यहीं पे रहेगा। बस ये प्लस टू ए बी को हम एल एच एस में लेके आएंगे इधर साइड, तो ये माइनस टू ए बी होगा इक्वल टू, और ये यहीं पे रहेगा, क्या है ये A square plus B square, ये यहीं पे रहेगा, ठीक है। ये आपको समझ में आया। देखिए पेज थोड़ा ऊपर करते हैं, ये पेज मैं आपको ऊपर करके दिखा रही हूँ। तो अब हम देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ए का पावर फोर प्लस बी का पावर फोर इक्वल टू, इसके जगह हम क्या लिखेंगे, इसकी जगह हम ये लिखेंगे। देखिए ये आया है नहीं है, क्या लिखेंगे, ए प्लस बी का whole square minus two A B आया, ठीक है। अच्छा, लेकिन हमने यहाँ पे कैपिटल ए और बी क्या माना, ये माना है ना, तो ये इस ए की जगह क्या रखेंगे, ए स्क्वायर, और इस बी को क्या माना हमने, बी स्क्वायर, यही तो रखेंगे ना जो हमने माना है, लेट ये, और यहाँ पर होल स्क्वायर माइनस टू, और ये क्या ए बी, ए क्या है हमारा ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, ये आपको समझ में आया, ठीक है। अब देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब ये वाला जो A square plus B square इसका फॉर्मूला बनाएंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे यहाँ पर इसका बनाए थे। ये देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो इसका भी तो फॉर्मूला बन सकता है ना, कैसे बनेगा, यहाँ पर A square plus B square है, तो हम अगर फॉर्मूला बनाए इसका A plus simple A plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है ना, तो ये यहीं पे रहने देंगे, ये प्लस टू ए बी है ना, इसको इधर शिफ्ट कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, इसको यहीं पे रहने दीजिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये प्लस टू ए बी इधर आएगा ना एल एच एस में, तो माइनस टू ए बी हुआ इक्वल टू, और ये चीज यहीं पर रहेगी, ठीक है। तो अब हम कह सकते हैं कि इस A square plus B square की जगह, मैं दूसरे कलर से बता दूं, इस A square plus B square की जगह हम ये लिख सकते हैं, क्या आया है, ए प्लस बी का whole square minus two A B लिख दिया ये ब्रैकेट के अंदर, और अभी इस पर पावर टू है तो आप ये वाला ब्रैकेट लगा के पावर टू लगाइए, माइनस ये क्या है टू लिखिए। अच्छा ये ए स्क्वायर और बी स्क्वायर है, दोनों पर स्क्वायर लगा है, तो हम यहाँ पर ए बी को एक साथ लिख के होल ब्रैकेट लगा के सिंगल स्क्वायर लगा सकते हैं ना, तो फाइनली दे सकते हैं कि ए का पावर फोर और बी का पावर फोर, इसका फॉर्मूला ये आया, आपस में ये सब बराबर ही है, बस आपके इस फॉर्मूले में ना यही वाला फॉर्मूला यूज हुआ ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसी फॉर्मूले का यूज किया गया है इसको, इसको बनाने के लिए, ए का पावर फोर प्लस बी का पावर फोर का, तो ये आया। तो अब बस यहाँ पर ए और बी की जगह अल्फा बीटा रख दीजिए, अल्फा बीटा हम यहाँ पे रख दिए, ये देखिए मैं पेज नीचे करके दिखाऊं, ये देखिए यही ना है, देखिए ये, ये हमारा क्या है अल्फा का पावर फोर बीटा का पावर, उसका फॉर्मूला बनाया है, तो बस उसकी जगह आप अल्फा बीटा रखते, तो ये फॉर्मूला आया। तो हमको आखिर यही फॉर्मूला क्यों बनाना पड़ा, क्योंकि हमारे पास वैल्यू ही किसकी किसकी है, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा की है, तो उसके फॉर्मूले में भी यही चीज आनी चाहिए, दो चीज अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा, तो आ गया है। अब देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैं कैसे करूँ, पेज तो बहुत, हाँ पेज मैं नीचे करती हूँ, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे फॉर्मूला उसको लिख देती हूँ, क्या है हमारा अल्फा डैश इक्वल टू यही था, अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, इसका फॉर्मूला मैंने बनाया है अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, और यहाँ पे ब्रैकेट लगा के स्क्वायर भी लगा है माइनस टू, और यहाँ पे क्या है अल्फा बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, यही ना है, बस इसमें यहाँ इसकी जगह अल्फा बीटा ही तो रखना है। तो अल्फा डैश इक्वल टू देखिए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आई है, ये आई है माइनस टू रूट टू और अल्फा बीटा का वैल्यू आया माइनस वन। मैं दिखा दूँ यहाँ पर पेज नीचे करके आपको, ये देखिए, यस, ये, यस, ये देखिए, ये वैल्यू आया ना, ये माइनस टू रूट टू और माइनस वन ये आया है। तो बस जस्ट यहाँ पे रख दीजिए आप इसमें, यहाँ पर। तो पहले ये वाला ब्रैकेट लगाइए, इस अल्फा प्लस बीटा की जगह हम क्या रखेंगे, माइनस टू रूट टू, तो माइनस टू रूट टू। अब इस पर देखिए स्क्वायर भी लगा है तो स्क्वायर लगाइए यहाँ पर, माइनस ये क्या है टू और ये क्या है अल्फा बीटा, अल्फा बीटा की वैल्यू क्या माइनस वन। अब ये होल ब्रैकेट लगाइए और ये स्क्वायर लगाएंगे, माइनस ये क्या है टू और इस अल्फा बीटा की जगह क्या रखेंगे माइनस वन का होल स्क्वायर। ये हो गया। तो अल्फा डैश क्या हो जाएगा, देखिए इसको सॉल्व करते हैं, ये वाला ब्रैकेट लगाइए, माइनस टू रूट टू का whole square minus minus plus two two जा फोर और फोर टू जा, ये पूरा एट हो गया, ये पूरा एट हो गया ना। अब देखिए ये माइनस और ये माइनस प्लस हुआ, माइनस माइनस प्लस, तो ये टू लिखिए, होल ब्रैकेट स्क्वायर लगाइए माइनस, अच्छा ये टू लिखिए और माइनस वन का होल स्क्वायर तो ये तो वन ही होगा, होगा ना, इक्वल टू। अब ये देखिए एट प्लस टू क्या हो गया टेन, टेन का, और यहाँ पे ये स्क्वायर लगा लगाइए माइनस ये टू वन जा क्या है टू है, तो टेन का स्क्वायर टेन टेन जा हंड्रेड और माइनस टू, तो ये कितना होगा हंड्रेड में से टू के क्या बचा नाइन्टी एट। तो फाइनली हमारे पास अल्फा डैश की वैल्यू, जो कि अल्फा डैश हमारा क्या था, अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, इसकी वैल्यू क्या आई है नाइन्टी एट आई है, ये आया ना यहाँ पर। अल्फा डैश हमने अलग से सॉल्व किया, ठीक है। अच्छा अब हमको क्या यहाँ पर सॉल्व करना है, बीटा डैश। कहाँ है बीटा डैश हमारा, ये देखिए ये रहा, ये देखिए इसको भी तो अलग से सॉल्व करना है, ये बीटा डैश, ये बीटा डैश की वैल्यू, जैसे इसकी वैल्यू क्या आई है अभी 98 आई है, लिख दिया। अब उसी तरीके से इसको भी अलग से सॉल्व करना है ये, तो इसके बीटा डैश की वैल्यू आ जाएगी, तो अल्फा डैश और बीटा डैश दोनों जब आ जाएगा ना तब हम यहाँ पे रखेंगे। देखिए ये quadratic equation बनाना है ना, तो quadratic equation बनाने का यही तरीका होता है, ये ये देखिए ये, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसकी जगह अल्फा डैश प्लस बीटा से अल्फा डैश और बीटा डैश की जगह रख देंगे। तो अब हमारा क्या है मेन फोकस, अब हमको ये जो बीटा डैश है ना इसको, ये रहा, इसको सॉल्व करना है। पेज हम नीचे करते हैं, पेज हम नीचे करते हैं। इसका भी फॉर्मूला बनाना बहुत आसान है, ठीक है। ये देखिए हमारे पास क्या है, बीटा डैश है ना, क्या है बीटा डैश हमारा, बीटा डैश है वन अपॉन टेन, अल्फा का पावर सिक्स प्लस बीटा का पावर सिक्स, यही तो है ना। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले तो हम इसको ये, ये यहाँ पे लिखिए वन अपॉन टेन, ये वाला ब्रैकेट लगाइए। अब देखिए ये अल्फा का पावर सिक्स है, इसको हम तोड़ के अगर लिखना चाहें तो alpha square whole bracket power three लिख सकते हैं, प्लस उसी तरीके से बीटा का पावर सिक्स जो है इसको हम बीटा का power two whole bracket power six लिख सकते हैं। मतलब तो वही होगा ना भाई, ये टू थ्री इंटू हो जाएगा तो इसी के तो बराबर आएगा, ठीक है ना। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर ये जो अल्फा स्क्वायर है ना और ये बीटा स्क्वायर है ना, इसको हम लेट मान लेते हैं A equal to alpha square और बी कैपिटल बी को हम मान लेते हैं बी स्क्वायर बीटा स्क्वायर। तो ये हो जाएगा one upon ten whole bracket, इस पूरे को हमने ए माना है तो ए लिखिए, और यहाँ पे पावर थ्री है तो ये तो लगाएंगे प्लस, और यहाँ पे क्या है, ये इसको पूरे को कैपिटल बी माने तो कैपिटल बी लिखिए, और सॉरी यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे मैंने गलती कर दी, और यहाँ पे पावर क्या है थ्री, यहाँ पे लगाइए, आ गया, ठीक है, इक्वल टू वन अपॉन टेन। अब देखिए यहाँ पर ये formula A cube plus B cube आपने पढ़ा ही है। मान लीजिए A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी ब्रैकेट में इंटू और क्या रहता है A square minus A B plus B square. यहाँ पे क्या है, स्मॉल ए और बी है, यहाँ पे कैपिटल और कैपिटल बी है, तो वेरिएबल चेंज होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फॉर्मूला आपका यही लगेगा। तो फॉर्मूला बनाइए ए प्लस बी, तो देखिए कैपिटल ए प्लस बी, फिर क्या है capital A square minus A B plus B square, ये बना दिया यहाँ पर फॉर्मूला, ठीक है। अब पेज थोड़ा ऊपर करते हैं, ये पेज हमने ऊपर किया तो ये हो जाएगा इक्वल टू, ये हम यहाँ पे क्या सॉल्व कर रहे हैं, बीटा डैश, ये इक्वल टू लिखा हुआ है। तो देखिए ये है one upon ten, one upon ten, तो इसके साथ हमको ढोके ही लेकर चलना है, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया। अब ये ब्रैकेट लगाइए, अब हमने यहाँ पर ए प्लस बी है, लेकिन हमने ए माना क्या है, अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखिए alpha square plus beta square, ये तो लिखेंगे ना, ए और बी की वैल्यू अब हम यहाँ पे रखेंगे, कैपिटल ए और बी की हो गया। अब ये देखिए ये वाला ब्रैकेट, सॉरी देखिए इसको मैं हटा दूं, हमको यहाँ पर देखिए अब ये ब्रैकेट लगाने की जरूरत पड़ेगी, आपको खुद समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या ए स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी कि ए हमारा क्या अल्फा स्क्वायर, ये तो ए है लेकिन इस पर पावर टू लगा है ना, तो होल ब्रैकेट लगा के पावर टू लगाइए, फिर माइनस, ये देखिए ये क्या है, देखिए अच्छे से नहीं लिखा, माइनस ये ए बी है, माइनस फिर क्या है देखिए माइनस ए बी, ए क्या है हमारा अल्फा स्क्वायर, बी क्या है हमारा बीटा स्क्वायर, प्लस ये देखिए बी स्क्वायर, तो बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू पहले तो लिखिए बीटा स्क्वायर, अब इस पर पावर ये टू लगा है तो अब पावर टू लगाइए, फिर ये वाला ब्रैकेट लगाइए, फिर ये बड़ा वाला ब्रैकेट लगाइए, क्लोज कर दीजिए, सिंपल एकदम, कुछ भी नहीं है इसमें। पेज ऊपर करते हैं। अब देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, बीटा डैश लिखिए इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए ये वन अपॉइंट टेन लिखिए, होल ब्रैकेट लगाइए। अब देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर हम जो बीटा डैश जो है, जो बीटा डैश हमारा, इसका भी हम फॉर्मूला बना रहे हैं। देखिए बीटा डैश हमारा क्या था, यही है ना बीटा डैश, ये देखिए ये, तो ये बीटा डैश है ना, इसमें इसका फॉर्मूला बनाया जा रहा है ना, तो इसका भी फॉर्मूला जो बनेगा ऐसा बनना चाहिए कि इसके फॉर्मूले में केवल दो ही चीज होना चाहिए, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा, क्योंकि हमारे पास इसी की तो वैल्यू है। क्या है देखिए अल्फा, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या है, यहाँ पर हमने two minus two root two है, और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है माइनस वन। तो इसका फॉर्म, इसका जो फॉर्मूला बनेगा उसमें केवल यही दो टर्म होने चाहिए, तभी तो इसकी वैल्यू हम रख पाएंगे। तो इसीलिए इसका फॉर्मूला इस तरह से बनाया जा रहा है, ठीक है ना। पेज ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए, तो आप जानते हैं कि यहाँ पर ये alpha square plus beta square, मैंने इसका फॉर्मूला ऊपर वाले में बताया, इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, इसका, इसका बनेगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। आप ऊपर देख लीजिएगा माइनस टू अल्फा बीटा, ये इसका फॉर्मूला है। किसका, ये मैं ध्यान से बता, इसका, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाला ब्रैकेट लगाइए, देखिए ये वाला ब्रैकेट लगाइए, ये, ठीक है। अब ये वाला ब्रैकेट लगाइए। अब देखिए ये अल्फा है, ये टू है, ये टू है, दोनों पावर आपस में इंटू हो जाएंगे, तो अल्फा का पावर फोर हुआ माइनस अब ये देखिए अल्फा स्क्वायर है, ये बीटा स्क्वायर है, दोनों पर स्क्वायर है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंगल अल्फा बीटा लगा के होल ब्रैकेट लगा के स्क्वायर लगा सकते हैं ना, प्लस। अब यहाँ पे देखिए ये भी टू है, ये भी टू है, तो ये क्या हो जाएगा, दोनों इंटू हो जाएगा, तो बी का पावर बीटा का पावर फोर हो जाएगा, हो जाएगा ना, ब्रैकेट क्लोज। अब ये वाला ब्रैकेट लगाइए, तो beta dash equal to one upon ten, ये वाला ब्रैकेट लगाइए। अब देखिए हमारे पास क्या करना है, देखिए इसको मैं बता दूं, ये पहले लिख लीजिए इसको एक बार और, अल्फा प्लस बीटा का और इसका माइनस टू अल्फा बीटा, मैं ये वाला ब्रैकेट इस कलर से बता रही हूँ, फिर ये वाला लिखिए। अच्छा अब यहाँ पर देखिए ये अल्फा का पावर फोर है और ये प्लस बीटा का पावर फोर है, इनको एक साथ लिख लीजिए, लिख दिया। और ये क्या माइनस अल्फा बीटा का होल स्क्वायर, फिर आप ये वाला ब्रैकेट लगाइए, फिर ये वाला, ये वाला ब्रैकेट लगाइए, क्लोज कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए ये beta dash equal to one upon ten whole bracket. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, इसका फॉर्मूला तो हमें पता है ना, मैं थोड़ा इसको हटा दूँ, यस अल्फा प्लस बीटा मैं एक बार दिखा दूँ, कहीं मैंने गलत तो नहीं लिख दिया वैल्यू, हम्म, बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है बाद में। ये ये देखिए, यस यस ये दोनों माइनस में, दोनों माइनस में ये है ना, तो इसके जगह क्या रखेंगे, ये देखिए यहाँ मैं लिख दूँ अल्फा प्लस बीटा जो है ये आया minus two root two, pen सही नहीं चल रहा है, और अल्फा बीटा माइनस वन, ठीक है। तो देखिए इसके जगह हम क्या रखेंगे, इसकी जगह रखेंगे माइनस टू रूट टू का होल स्क्वायर माइनस ये क्या है टू अल्फा बीटा, इसकी वैल्यू क्या माइनस वन। अब ये वाला ब्रैकेट लगा दीजिए, अब ये वाला ब्रैकेट लगाइए। अच्छा अब इसकी वैल्यू तो हमने ऑलरेडी निकाल लिया है, कैसे हमने अभी निकाला था ना अल्फा डैश, अल्फा डैश क्या था हमारा अल्फा का पावर फोर, देखिए अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, जो शुरू में हमने सॉल्व किया था इसकी वैल्यू कितनी आई थी नाइनटी एट, इसकी वैल्यू तो नाइनटी एट आई थी ना, तो यहाँ पर इसकी जगह तो हम नाइनटी एट रख देंगे ना, रखेंगे कि नहीं नाइनटी एट माइनस, अच्छा ये अल्फा बीटा का होल, इसका अल्फा बीटा की वैल्यू क्या माइनस वन होल स्क्वायर। अब ये वाला ब्रैकेट लगाइए और इसको क्लोज कर दीजिए, ठीक है। तो बीटा डैश, अब इसको ये, ये वाला बीटा डैश लिखा इक्वल टू ये क्या है आपका वन अपॉइंट टेन, ठीक है, ये वाला ब्रैकेट लगाइए, माइनस टू रूट टू का होल स्क्वायर, तो ये minus minus plus two two जा फोर, फोर टू जा एट, और ये माइनस और ये माइनस प्लस तो प्लस टू हो गया, ये ब्रैकेट लगाइए, फिर उसके बाद ये वाला लगाइए, क्या नाइन्टी एट है, नाइन्टी एट लिखिए माइनस, और ये माइनस वन का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा तो वन ही होगा, ब्रैकेट क्लोज, फिर ये लिख दीजिए। ये आपको समझ में आया। पेज हम ऊपर करते हैं, पेज हमने ऊपर किया तो बीटा डैश कितना आया, बीटा डैश इक्वल टू ये बीटा डैश है, ये वन अपॉन टेन, ठीक है, एट प्लस टू क्या हो गया टेन, और ये इंटू है इनके बीच में, इंटू नाइन्टी एट में से वन गया क्या बचा नाइन्टी सेवन बचा, ब्रैकेट क्लोज। तो देखिए ये सब इंटू में है ना, तो देखिए यहाँ पर ये टेन और ये टेन कैंसिल, तो क्या बच रहा है केवल नाइन्टी सेवन। तो हमारे पास बीटा डैश की वैल्यू क्या आई नाइन्टी सेवन, ठीक है, यही तो आ रहा है ना, आप देख लीजिए। और अल्फा डैश क्या आ रहा है 98, ठीक है ना। तो देखिए मैं पेज नीचे करती हूँ, हमारे पास दोनों वैल्यू आ गई है। पेज मैं नीचे करके दिखाती हूँ, अल्फा डैश आया 98 और वो 97, यस ठीक है, यस यस ये रहा। ये देख कहाँ पर थे, कितना लंबा चौड़ा हो गया। हाँ ये देखिए यहाँ पर थे ना, ये देखिए यहाँ पर मैं तो मैंने ये वैल्यू लिख दिया अल्फा डैश की वैल्यू 98 और इसकी वैल्यू अभी हम लेकर क्या आए हैं, मैं ये हटा दूं यहाँ से, ये यहाँ से हटा दूं, इसकी वैल्यू क्या आई है, इसको थोड़ा बढ़िया लिख दूं मैं। हाँ ये देखिए ये क्या है, यहाँ पर जो लिखा हुआ था वही चीज लिख रहे हैं। इसकी वैल्यू क्या आई है 97। तो आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू 98, इसकी वैल्यू 97, अल्फा डैश और बीटा डैश की वैल्यू आ गई ना। तो अब यही तो हमें क्या फाइंड करना था, ये देखिए अल्फा डैश और plus beta dash, alpha dash beta dash. तो देखिए यहाँ पर इस यहाँ पे मैं लिख दूँ इक्वल टू, ये क्या alpha dash plus beta dash, alpha dash की वैल्यू क्या 98, तो 98 प्लस 97, ठीक है। और ये क्या है, ये क्या है अल्फा डैश बीटा डैश, तो दोनों को इंटू कर दीजिए, 98 इंटू 97, ठीक है। मैं पेज थोड़ा इधर करती हूँ, क्वेश्चन लगभग लगभग सॉल्व हो गया है ये यहाँ पर, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पर मैं लिख दूँ क्या है, alpha dash plus beta dash equal to, दोनों को जोड़ लीजिए 98 और क्या है 97 है, ठीक है ही ना है। तो आठ सात पंद्रह, वन नाइन्टी फाइव, तो ये आ रहा है वन नाइन्टी फाइव। अब क्या है अल्फा डैश और बीटा डैश, बीटा डैश, तो ये दोनों को इंटू कर लीजिए, 98 है और ये 97 है, तो एट सेवन जा कितना हुआ भाई, एट सेवन जा हुआ 56 और 5 कैरी यहाँ पर, और नाइन सेवन जा, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री और फाइव क्या होगा आपका सिक्सटी एट हुआ इंटू, फिर ये क्या नाइन एट जा सेवेंटी टू, इसका टू लिखिए और सेवन यहाँ पर रखिए, तो nine nine eight seventy two, nine eight eighty one, eighty one और सेवन क्या होगा, ये हो जाएगा एट्टी एट, यस। तो देखिए क्या हो जाएगा, सिक्स उतारिए, आठ नौ दस और ये सात आठ, ये देखिए ये मैं फिर से देख लूँ, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, देखिए इंटू में कहीं गलती होगी तो आप सही कर लीजिएगा, बस आपको मेथड समझ में आना चाहिए कि फॉर्मूला कैसे बनाया गया, ठीक है। एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, सिक्स नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री और फाइव फाइव यस एट हुआ, ये नाइन टू नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन और सेवन एट्टी एट सही है। ये हो गया, ये हो गया आपका आठ और ये देखिए क्या हो गया दस नौ, ये नौ छः पंद्रह और यहाँ पे क्या आएगा नाइन आएगा, तो ये आ रहा है नाइन फाइव जीरो सिक्स, यही ना आ रहा है। देखिए इंटू करने पर अब देखिए हमें quadratic equation बनाया था ना, मैंने quadratic equation यहाँ बना के आपको दिखाया है, ये देखिए कहाँ गया quadratic equation हमारा, यस ये देखिए, ये देखिए ये यहाँ पर है, ये देखिए बहुत ज़्यादा खिचड़ पिचड़ हो गया है, ये देखिए यही ना है, ये देखिए क्या है quadratic equation बनाना ना, एक्स स्क्वायर माइनस क्या है alpha dash plus beta dash x plus alpha dash beta dash equal to zero, ये देखिए यही वाला है ना, यहाँ पे मैंने इक्वेशन लिख दिया है, पेज थोड़ा इधर कर देते हैं तो समझ में आएगा आपको, यही है, यही इक्वेशन हमें बनाना है। तो बस अब क्या करना है यहाँ पे, ये देखिए एक्स स्क्वायर माइनस इसकी वैल्यू तो हम लेकर आ गए ना, कितना आया है ये देखिए 195, यहाँ पे लिखिए 195 और ये x है इसके साथ, यहाँ पर x लगाइए, प्लस अब ये अल्फा डैश बीटा डैश इसकी वैल्यू कितनी है, ये nine five zero six equal to zero. तो ये हमारा आंसर है। अब आप ये सोचेंगे कि ये आंसर जो है हम कैसे समझे कि बिल्कुल सही इक्वेशन बनी है। तो देखिए आपको क्या करना है, मान लीजिए कि आपके पास ये quadratic equation दिया है और इसको सॉल्व करके आप एक्स की वैल्यू निकालिए, ठीक है ना, आपको चेक करना है ना, तो चेक कैसे कीजिएगा, यहाँ पर इसको, इसको सॉल्व कीजिए और इस यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। एक्स की कितनी वैल्यू आएगी मैंने सब बता दिया है। यहाँ पे पावर क्या है, हाईएस्ट पावर, ये तो quadratic equation है ना, तो यहाँ पर एक्स की कितनी वैल्यू आएंगी, दो वैल्यू आएंगी। वो एक्स की वैल्यू जो होंगी ना अल्फा और बीटा की वैल्यू होंगी, वो किसकी वैल्यू होंगी, अल्फा और बीटा। तो जो अल्फा बीटा आएगा ना, आप यहाँ पर देखिए इसमें रखिएगा, ये देखिए पेज इधर कर लो, ये देखिए जो इसका जो रूट्स बताया है ना क्वेश्चन में, ये देखिए यही है ना रूट्स, ये देखिए अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, तो जो दो रूट्स आएंगे ना उस quadratic equation के, तो मान लीजिए कि x की, मान लीजिए कि दो वैल्यू आ रही है, मान लीजिए कि x की वैल्यू आ रही है, फॉर एग्जांपल मैं बता दूं नाइन आ रहा है, एक मान लीजिए कि नाइनटीन आ रहा है, मान लीजिए जो वो जो आंसर quadratic equation आया है ना, वहां से हमने मान लीजिए कि वहां वहां एक नया क्वेश्चन बन गया है कि वो एक quadratic equation है, वहां से x की वैल्यू फाइंड कीजिए। तो मान लीजिए ये x की दो वैल्यू आई है, तो यही एक दो वैल्यू, या तो ये अल्फा होगा या तो ये बीटा होगा, या तो ये बीटा होगा या तो ये अल्फा होगा, तो ये यहाँ पर रख दीजिएगा इसमें अल्फा का पावर फोर प्लस बीटा का पावर फोर, और यहाँ पर रखिएगा वैल्यू, ठीक है। यहाँ पर जो वैल्यू रखेंगे ना तो आप देखिएगा अगर ये आता इसके बराबर आ जाएगा आपका। कहाँ गया क्वेश्चन हमारा, किधर हम गए थे, यस ये देखिए इतना आ जाएगा आपका, इतना आ गया ना, इतना आ जाएगा, तो आप समझिएगा कि आपका ये quadratic equation सही बना है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है।